EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। आपको पता होगा लास्ट ईयर हमने CUET PG की दो गाइड बुक रिलीज की थी, तो आज उसका रिपोर्ट कार्ड भी आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। तो सुनिए रिपोर्ट कार्ड क्या है। रिपोर्ट कार्ड ये कहता है 75 क्वेश्चन होते हैं डोमेन में से, उसमें से 32 क्वेश्चन इन्हीं ई बुक्स में आए हैं। क्लेम नहीं कर रहा हूं, इसके साथ प्रूफ भी लेकर आया हूं, ये प्रूफ वीडियो भी है, मैं दिखाऊंगा एक एक करके कि 32 क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आए थे, कौन कौन से पेज नंबर से आए थे, स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, क्वेश्चन दिखाऊंगा, आप आराम से इत्मीनान से देख लेना। अगर आपके पास वीडियो देखने का टाइम नहीं है, मैं फाइल भी नीचे डिस्क्रिप्शन में अटैच करने वाला हूँ, उसको ओपन करके देख लेना। और अब हम क्या कर रहे हैं, हमने इन ई बुक्स की जो 2024 में नया एडिशन निकाला है उसकी कर दी है रीब्रांडिंग। तो रीब्रांडिंग करके अब इन्हीं ई बुक्स का नाम है rapid fire revision of CUET PG political science और PYQ simplified. इसमें 2023 तक का जितना डाटा अपडेट हम कर सकते थे किया, आउट ऑफ सिलेबस जो क्वेश्चन पूछे जा रहे थे हम उन टॉपिक्स में से भी जो है उसका भी कंटेंट आपको दे दिया पढ़ने के लिए, उनके भी नोट्स बनाकर आपको दे दिए, वो भी दिखाएंगे नया नया अपडेट्स क्या किया है। तो बेसिकली हमें लगा कि हमारी जो ई बुक है वो वन लाइनर टाइप तो है नहीं, हमने वन लाइनर इसका पिछली बार टाइटल रख दिया है, ये वन लाइनर तो है नहीं, क्योंकि वन लाइन में एक क्वेश्चन होता है और एक ही लाइन में आंसर होता है। ये तो डिटेल बुक है, सिर्फ क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में बनाई गई है, but this is not a one liner book, e book, ठीक है। तो उसके लिए फिर हमने क्या रखा, नाम रखा है अभी rapid fire revision of CUET PG। अब ये रैपिड फायर कैसे है, क्यों इसको रैपिड फायर हमने क्लेम किया है? रैपिड फायर इस तरह से है कि अगर आपने पूरा साल कुछ भी नहीं ना पढ़ा, CUET PG की तैयारी नहीं कर, तो इस एग्जाम को निकालने के लिए जो MCQ based exam है तो इसका थोड़ा सा ना स्टाइल और स्ट्रेटजी अलग होनी चाहिए। में हम सब्जेक्टिव पढ़ते हैं ना, लेकिन यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, तो उसकी स्ट्रेटजी के हिसाब से हमें लगता है कि रैपिड फायर रिवीजन जैसी ई बुक आनी चाहिए। जिसने नहीं भी पढ़ पाया, महीना बचा है अभी एग्जाम देने में, आराम से वो इसको 10-15 दिन भी पढ़ लेगा ना ई बुक को अच्छे से, और एक दो बार रिवाइज भी कर लेगा लास्ट दिनों में, तो उसका बहुत हद तक फ़ायदा हो जाएगा। और हो सकता है, हमने कहा है कि 32 क्वेश्चन आए हैं, इस बार पता नहीं कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, अब तो डाटा बहुत ज़्यादा हमने अपडेट कर दिया, ज़्यादा ही आने वाले हैं। चलिए वो सारी चीज़ें समझते हैं कि इसमें क्या-क्या है। इसमें बेसिकली ऑर्गेनाइज नोट्स मिल जाएंगे, लास्ट मिनट प्रेपरेशन, मतलब जो डर आता है ना कि लास्ट में मैं क्या पढ़ूँ, कहाँ से पढ़ूँ, ये देख लूँ वो देख लूँ, कौन सी बुक उठाऊँ, कौन सी वीडियो देखूँ, क्या करूँ, कोई टेलीग्राम चैनल फॉलो करूँ, ग्रुप फॉलो करूँ, कोई दोस्त के नोट्स ले लूँ, ये सारी परेशानी दूर हो जाएगी। सिर्फ इसी को उठा लो, पढ़ लो, पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। एक एक टॉपिक फुल क्लैरिटी से मिलने वाला है, सारे फैक्ट्स, सारे कंसेप्ट्स और सारे PYQ इसी में कवर हो जाएंगे आपके। तो यूनिट 1 से लेकर यूनिट 8 तक कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा, सारे टॉपिक्स, ये मेजर टॉपिक्स का मतलब ये नहीं कि हमने कोई टॉपिक छोड़ दिया है, सारे टॉपिक्स इस सिलेबस में जो आपके मिले हैं वो सारे कवर कर दिए हैं। और दिसंबर 2023 तक फुली अपडेटेड ई बुक मिल रही है। इसका मतलब जितना भी अब तक CUET का क्वेश्चन आ रखे हैं, कोई कंसेप्ट पूछ लिए थे उन्होंने, वो सारे कवर कर दिए हमने इसमें। और इसके साथ हमने 10 ईयर PYQ जितने भी है ना, मतलब सिर्फ CUET PG के PYQ नहीं, पुराने PYQ जो DU के एग्जाम हो रखे होते हैं, BHU के एग्जाम हो रखे होते हैं, MA के और कोई यूनिवर्सिटी ने एग्जाम लिए थे, उन सबको भी इसमें हमने ऐड कर दिया है। वो भी इन्फॉर्मेशन आपको साथ साथ मिलेगी। मैं डेमो दिखाने वाला हूँ बुक का, तो थोड़ा सब्र कर लीजिए, सब कुछ मिलेगा। आउट ऑफ सिलेबस टॉपिक भी ऐड कर दिए हैं और इसके साथ हमने ऐड किया है जो लेटेस्ट ट्रेंडिंग टॉपिक चल सकते हैं या चल रहे हैं, जो हमें लगता है कि ये चीज़ें स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए। NTA जो है अगर क्वेश्चन बनाएगा तो इनमें से बनाने के चांसेस है, वो भी हमने कवर कर दिया। टाइम सेविंग मटेरियल है भाई, इससे ज़्यादा टाइम नहीं बचेगा। कहीं भागो मत, एक जगह टिक जाओ, भरोसा रखो, आपको JNU या टॉप यूनिवर्सिटी लेकर जाने वाले हैं हम। कैसे? वीडियो देखते रहो, चीज़ें समझते रहो, थोड़ा सब्र करो। अब PYQ की ई बुक की बात करते हैं। तो इस PYQ की ई बुक में हमने क्या क्या कवर किया है। 2021 से 2023 यानी CUET PG का जब से एग्जाम हो रहा है, उन सभी के PYQ को हमने यूनिट वाइज अरेंज कर दिया है, ताकि आप ना अपने PYQ को भी कंसोलिडेट कर लें। PYQ पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, तो आप उसी में से पढ़िए, यूनिट वाइज पढ़िए कि वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट से क्या आ रहा है, इंडियन पॉलिटिकल थॉट से क्या आ रहा है, पॉलिटिकल थ्योरी से क्या आ रहा है, IR से क्या आ रहा है, इंडियन पॉलिटी से क्या क्या क्वेश्चन आ रहे हैं। एक ही बुक को खोलते हुए सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सिर्फ क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं, साथ में ना आंसर भी मिल रहे हैं। सिर्फ आंसर की नहीं मिल रही, एक्सप्लेनेशन भी मिल रही है। अब एक्सप्लेनेशन नहीं मिल रही, एक्सप्लेनेशन के साथ एक और चीज़ मिल रही है। मान लीजिए चार ऑप्शन है वहां पर, सिर्फ एक को एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, बाकी तीन भी तो रेलेवेंट है ना। वो कौन है? वो जो तीन लोगों की बात की गई है, तीन थिंकर आए हैं, वो कौन है, उन्होंने किन चीज़ों पर काम किया है, उनके कौन से मेजर कंसेप्ट है, वो भी साथ साथ मिलेंगे। इसको कहते हैं डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। जो आंसर विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन का यही मतलब होता है। करेक्ट ऑप्शन नहीं, जो रॉन्ग ऑप्शन है हमने उनको भी एक्सप्लेन कर दिया। और बहुत ही जल्दी क्विक रिवीजन होगी आपकी PYQ को। इस ई बुक को खोलिए, पढ़ते जाइए, देखना फ्लो में स्मूथली मक्खन की तरह PYQ आप कवर कर जाओगे। अब बात करते हैं इनकी प्राइसिंग की। प्राइसिंग क्या है? प्राइसिंग ये है 499 की जो है rapid fire revision CUET PG political science जो मेन ई बुक है वो 499 की है, PYQ की जो है 149 की है, लेकिन टोटल बनता है 648 यानी 648 और Combo Offer में यानी दोनों ही बुक 499 की आपको आराम से मिल जाएगी। अब बात करते हैं 499 आप देने वाले हो, मैं कौन होता हूँ 499 लेने वाला, EduSeeker कौन है, ठीक है, जो पाँच सौ रुपये मांगी जा रहा है इन ई बुक्स में, इसमें ऐसा क्या खास है। 32 क्वेश्चन का प्रूफ तो मैं देने वाला हूँ, ठीक है, 32 क्वेश्चन का प्रूफ देकर भी एक बुक बेचना एक गलत बात है, मैं मानता हूँ। इसको समझिए अब क्या करना वाला हूँ।
मैं आपके पैसे को सिर्फ होल्ड करने वाला हूँ। पाँच सौ रुपया आप मुझे एडवांस में दे रहे हैं, ई बुक तो मिल जाएगी आपको, लेकिन मनी बैक गारंटी ऑफर के साथ। अब मनी बैक गारंटी ऑफर कैसे काम करने वाली है समझिए। पाँच सौ रुपया दे दिया तो आपको निश्चिंत होकर तैयारी करनी है, ये नहीं कि मेरा डूब गया, डूबने नहीं वाला है, मैं डूबने नहीं दूंगा जब तक कंटेंट में से कुछ आया ही ना। तो हम प्रॉमिस करते हैं पूरा रिफंड देंगे आपको, hundred percent refund, no question ask. तो सुन लो, अगर 75 क्वेश्चन से 40 क्वेश्चन हमारे कंटेंट में से नहीं आते, यानी इससे कम आते, अगर 39 भी आए तो भी फुल रिफंड मिल जाएगा। अब वो 40 क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आने वाले हैं ये समझ लो, थोड़ा सा समझ लो पहले मनी बैक गारंटी ऑफर कैसे काम करने वाली है। मैंने कहा था जेएनयू या टॉप यूनिवर्सिटी पहुंचने के लिए मैं चार वेपन देने वाला हूं, तो वो चार वेपन में से 40 क्वेश्चन आने वाले हैं। सुन लीजिए वो चार वेपन कौन-कौन से हैं। पहला है EduSeeker free quiz group Telegram का हमने तैयार किया है, उसका लिंक है T dot me EduSeeker quiz, या टेलीग्राम में जाकर सिंपली बिना स्पेस के लिखिए EduSeeker क्विज, आपको ग्रुप मिल जाएगा। तो उसमें हम हर रोज़ पाँच-पाँच क्वेश्चन हर यूनिट से दे रहे हैं, शेड्यूल वाइज चल रहे हैं। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया, इमीडिएटली ज्वाइन दैट। उसमें ऑलरेडी हमने हंड्रेड से ज़्यादा क्वेश्चन को कवर कर लिया है। फिर आता है C U E T P G paid e books, पाँच सौ रुपये की, जो आपके सामने रखी है, जो आपको मिल जाएगी, नीचे में से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से लेना। और फिर थर्ड वेपन आता है क्विक रिवीजन फ्री वीडियोस, जो हम एक्सपेक्टेड डेट मानते हैं कि टेन फेब तक मिलनी शुरू हो जाएगी। टेन फेब से लेकर जब तक आपका एग्जाम चल रहा है ये वीडियोस आती जाएंगी, आती जाएंगी और आप इनसे भी सीखते जाएंगे। और फिर इसके बाद आएगी CUET PG की पेड टेस्ट सीरीज आएगी हमारी, जो फिफ्टीन फेब को एक्सपेक्टेड डेट है कि हम लॉन्च कर देंगे, अगर सब कुछ स्मूथली चलता गया हमारी तरफ से, वो भी पाँच सौ रुपये की होगी। अब समझिए, तो दो हम आपको पेड वेपन दे रहे हैं हज़ार रुपया लेकर, जिसमें ई बुक्स हैं और टेस्ट सीरीज़ है, ठीक है। तो हज़ार रुपये में CUET PG की पॉलिटिकल साइंस की तैयारी करवा रहे हैं पूरी, हज़ार से ज़्यादा हमें चाहिए नहीं। लेकिन इस हज़ार को लेने का मज़ा तब है ना जब हमारे कंटेंट में से, यानी इन चार वेपन में से, इन चार चीज़ों में से फोर्टी क्वेश्चन आए कम से कम। अगर फोर्टी से कम आ गए तो हमें भी इसका मतलब पढ़ाना नहीं आता, हमें बनाना नहीं आता कंटेंट, हम भी मानेंगे हमारा कंटेंट यूज़फुल नहीं है, इसलिए हम आपको पैसे वापस कर देंगे। ये हम अपनी हार मानेंगे। लेकिन ये हार हम तब मानेंगे जब आंसर की फाइनल आ जाएगी, हम चेक करेंगे क्या हमने जितना कंटेंट प्रोवाइड कराया इन चारों चीज़ों में से फोर्टी क्वेश्चन से कम आए हैं या फोर्टी से ज़्यादा आए। अगर फोर्टी से ज़्यादा आए हमें खुशी होगी कि हमें कंटेंट डिलीवर करना आता है। अगर फोर्टी से कम आए हम अपनी हार मानेंगे, हमें कंटेंट डिलीवर करना अच्छे से नहीं आता है। हम हज़ार रुपये यानी टेस्ट सीरीज़ के भी पूरे वापस कर देंगे जो स्टूडेंट आएंगे क्लेम करने रिफंड, और ई बुक्स के भी फुल रिफंड इशू कर देंगे, जितनी उन्होंने पेमेंट की है पूरी की पूरी उनको पेमेंट वापस कर देंगे। बट हमारे प्रूफ वीडियो की वेट करना हमारी प्रूफ वीडियो आने से पहले आप क्लेम नहीं करेंगे कि ये देखिए 40 से कम क्वेश्चन आए हैं या नहीं आए, क्योंकि जो कंटेंट है वो बिखरा हुआ है, वो क्विज ग्रुप में भी आ रहा है, वो फ्री वीडियोस में भी आने वाला है, वो ई बुक्स में भी है और वो टेस्ट सीरीज़ में भी आने वाला है। तो ये चारों चीज़ें हम आपको स्क्रीनशॉट के साथ विद प्रूफ दिखाएंगे कि देखो इसमें से क्वेश्चन आया। जैसे मैं अब प्रूफ के साथ सारी चीज़ें आपको दिखाने वाला हूँ कि 32 क्वेश्चन 75 में से कैसे आए हैं वो देखते हैं। तो ये आपने थंबनेल देखा था, आपको लगा होगा कोई झूठ बोल रहा है, क्लिक बेट थंबनेल बना दिया, कोई क्लेम करी जा रहा है कि 32 क्वेश्चन भाई हमारी ही बुक्स में से आए हैं। तो ऐसा नहीं है, फालतू का क्लेम नहीं किया, उसके साथ प्रूफ अब मैं धीरे धीरे करके आपको दिखाने वाला हूँ। क्वेश्चन आया था रॉबर्ट नॉजिक को लेकर, नेगेटिव लिबर्टी के आइडिया को लेकर, असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन था, ठीक है। अगर आपने हमारी ई बुक में से पढ़ा होता तो आपको पता चल जाता है कि नेगेटिव लिबर्टी के साथ एसोसिएटेड थिंकर कौन है और रॉबर्ट नॉजिक नेगेटिव लिबर्टी के साथ एसोसिएटेड है, और असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन जो है सॉल्व हो सकता था। दूसरा क्वेश्चन आपसे पॉलिटिकल थिंकर और कुछ बुक्स पूछी गई है और उनको आपने मैच करना था, और ये अगर आपको मैरी वोलस्टोन क्राफ्ट या केट मिलेट की बुक जो हमारी बुक में फेमिनिज्म स्कॉलर की सारी बुक्स मिल रखी है, उनमें से दो भी पता होती तो एलिमिनेशन से भी आप उस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कराते। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें से पूछा गया यूटिलिटेरियनिज्म का प्रिंसिपल कौन सा नहीं। अगर यूटिलिटेरियनिज्म का आइडिया आपने हमारी ई बुक से पढ़ा होता तो भी इस क्वेश्चन को अच्छे से आप अटेम्प्ट कर सकते थे। पॉपुलर डेमोक्रेसी की फॉर्म के बारे में पूछा गया है तो ये भी आपको पता चल जाएगा, हमारी ई बुक में से क्वेश्चन आया है कि डेमोक्रेसी कैसी होती है, डायरेक्ट कौन सी होती है, इनडायरेक्ट कौन सी होती है, डायरेक्ट में मेथड कौन से होते हैं, इनडायरेक्ट के मेथड कौन कौन से होते हैं, क्या क्या फीचर होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती। और बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, हेजेमनी का आइडिया किसने दिया, ये भी पता चल जाता है कि ये ग्रामशी का आइडिया है, ये भी हमने उसी ई बुक में डाल रखा है, स्क्रीनशॉट लगाया है पूरा वैसा ही वही लगाया है जो हमने स्टूडेंट को दी है, पेज नंबर थर्टी नाइन है। तो जिन स्टूडेंट के पास कोई पुरानी फाइल पड़ी होगी, वैसे तो अब अपडेट होगी होगी उनके अकाउंट में, क्योंकि हम ऐसा ही करते हैं कि आपने अगर हमारे से कोई ई बुक ली है और उसका कोई नया अपडेट वर्जन आया है तो हम आपका फ्री में अपडेट कर देते हैं। ऐसे नहीं कि आपको कहते हैं कि दोबारा पैसे दो, दोबारा पैसे नहीं आपसे हम लेते, एक बार लेते हैं ई बुक के लिए, वो लाइफ टाइम वैलिडिटी होती है। सिर्फ हमारी टेस्ट सीरीज़ जो है वो लाइफ टाइम वैलिडिटी नहीं होती, वो कभी कभी थ्री मंथ सिक्स मंथ हम देख लेते हैं एग्जाम कैसे है, तो उस हिसाब से हम उसको डिसाइड कर लेते हैं। बात करते हैं सिक्स क्वेश्चन की, तो इसमें आपसे पूछ रखा है कि ये असर्शन और रीज़न का क्वेश्चन था, उस हिसाब से आपको ये पता चल जाता है कि ये प्लेटो की स्टेटमेंट है, उसने कहा है state is individual writ large, और बी एच यू का ये पी वाई क्यू है। हमने कहा ना मैंने कि पी वाई क्यू हमने जो है दस साल के कवर कर रखे हैं इसी बुक ई बुक में। दस साल का मतलब ये है कि जब यूनिवर्सिटी अपना एग्जाम भी लेती होती थी, CUET PG का एग्जाम एग्जिस्ट भी नहीं करता था, तो हमें लगता है कि वो भी पी वाई क्यू आपको कवर करने चाहिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऐसे ई बुक में मिल जाती है।
सेवन में आपसे पूछ रखा है इनमें से कौन सी बुक मैकियावेली की है। अगर आपने हमारी ई बुक पढ़ी होती तो आपको पता चल जाता कि ये डिस्कोर्सेज वहाँ से आए हैं। एट्थ क्वेश्चन में आपको अरिस्टोटल के वर्क को लेकर ये सारा पूछ रखा है, ये भी अगर आपने पढ़ा होता तो पता चल जाता है कि निकोमैकियन एथिक्स जो है अरिस्टोटल ने लिखी है। फिर इसमें से पूछे गए हैं लॉ ऑफ डायलेक्ट जो कार्ल मार्क्स के हैं या मार्क्सिज्म फिलोसफी के हैं, तो वो भी लॉ क्या-क्या होते हैं, कैसे होते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती है, उसके बेसिस पे आप आंसर दे देते। अगर आपको मैं लग रहा हूँ फास्ट जा रहा हूँ, आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके आराम से देख सकते हैं कि कैसे इनकी ई बुक में से कंटेंट आया है। Plato theory of man metal, ये रूल जो है ये कैसे वर्क करती है, ये भी सारी हमने यहाँ पर दे रखी है कि जो गोल्ड से होते हैं वो फिलोसफर बनते हैं, वही फिलोसफर किंग है, वही रूलर करने वाले हैं। जो सिल्वर बॉडी से होते हैं या सिल्वर मेटल इन्वॉल्व होता है वो सोल्जर होते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। मिथ ऑफ मेटल्स आपको प्लेटो की थ्योरी पता है तो वो सारी हमने दे रखी है। ये एक स्टेटमेंट दे रखी है जिसमें क्लेम कर रखा है कि ये प्लेटो की स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट वन, तो ये प्लेटो की स्टेटमेंट नहीं है। आपने पढ़ा होता तो वो अरिस्टोटल की स्टेटमेंट है और उसके बेसिस पे आपको पता चल जाता कि स्टेटमेंट वन जो है वो फॉल्स दे रखी है। अगले क्वेश्चन ये है कि फिलोसफर और उनके सेंट्रल आइडिया को मैच करना था, ये आपको हमारी ई बुक से भली भांति मिल जाते कि कौन सा आइडिया किसका है। रूसो का जनरल विल का है, लॉक का लिमिटेड गवर्नमेंट का है, ठीक है, हॉब्स ने सेल्फ प्रिजर्वेशन का आइडिया दिया है। यह सारा हमारी ई बुक में डिटेल्स में मिल जाती है चीज़ें। फिर बात आती है महात्मा गांधी ने कौन सी मैगजीन इशू की, यहाँ पर हमने बता रखा है कि इंडियन ओपिनियन उन्होंने की, वही आंसर था। फिर आपसे पूछ रखा है इनमें से अथॉरिटेरियन रूल की कौन सी फॉर्म नहीं है। अगर आपने हमारी ई बुक से पढ़ा होता कि कौन कौन सी अथॉरिटेरियन जी में कौन कौन से रूल चलते हैं, वहाँ से भी ये क्वेश्चन अटैम्प्ट हो जाता। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन में कुछ आपसे पूछी गई है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की अप्रोचेस को लेकर स्टेटमेंट्स, और उसके बारे में आपने बताना था। और ये स्टेटमेंट इंस्टीट्यूशन अप्रोच क्या करती है, नियो इंस्टीट्यूशन अप्रोच क्या करती है, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ से मिल जाती। फिर बात करते हैं इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना, यानी हर बॉडी की फॉर्मेशन डेट आपको पता होनी चाहिए, तो वो सारी फॉर्मेशन डेट हमने यहाँ पर दे रखी है, तो उसके अकॉर्डिंगली क्वेश्चन आपको बनते हैं और आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपसे पूछ रखा है कि इनमें से कौन सा रियलिस्ट थ्योरी जो है वो डिसेंट्रलाइज की बात करता है, एनार्की बिटवीन स्टेट की बात करता है, तो ये भी आपको यहाँ से पता चल जाता कि स्ट्रक्चर जो है एजेंट से ज़्यादा मोर इंपॉर्टेंट होते हैं। कैनल थ्वार्ट्स ने कहा है, वो इस तरह के थ्योरी देते हैं, वो नियो रियलिस्ट है। ये कंसेप्ट अगर आपकी क्लियर है तो क्वेश्चन जो है अटैम्प्ट हो सकते हैं। लिस्ट वन और लिस्ट टू दे रखी है, इनको आपने मैच करना था, कौन सा आइडिया किसके साथ है। अगर आपको एक या दो आइडिया भी पता हो तो मैच द फॉलोइंग में से हो जाते हैं। तो वुड्रो विल्सन का ये जो आइडिया दे रखा है ना फोर्टीन पॉइंट्स वाला, ये फोर्टीन पॉइंट्स क्या क्या है ये हमने सारे दे रखे हैं। अगर आपने ये अच्छे से पढ़ा होता तो उसके बेसिस पे और एलिमिनेशन मेथड पे आप आराम से इस क्वेश्चन को भी कर सकते थे। इंटरनेशनल कॉस्ट ऑफ जस्टिस जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, ये कहाँ पर लोकेटेड है, कैसे पता चलेगा, ई बुक में जानकारी दे रखी है कि ये लोकेटेड है हेग नीदरलैंड पे, ऐसे आप आंसर कर सकते थे। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं ट्वेंटी नंबर, उसमें एक पूछा गया है कि ये जो साउथ एशियन यूनिवर्सिटी है कहाँ पर इस्टेब्लिश की गई है, तो कहाँ पर की गई है हमने बता रखा है, न्यू दिल्ली पर की गई है। और सार्क की और सारी बॉडी है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, जैसे सारसो है, एस टी एफ है, सार्को है, कुछ भी पूछ सकते हैं इस बार, ज़रूरी थोड़ी हमेशा ही एस ए यू पूछेंगे, साउथ एशियन यूनिवर्सिटी पूछेंगे। तो कहाँ पर हेडक्वार्टर होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। असर्शन रीज़न का क्वेश्चन था किसको, पंचशील को लेकर, पंचशील की सारी जानकारी दे रखी है, कौन कौन से एग्रीमेंट थे, इसको पढ़कर आप आसान से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन 22 में ये पूछा है भाई ये जो सुप्रीम कोर्ट की पावर होती है ना सेंटर एंड स्टेट को लेकर डिस्प्यूट को डिसाइड करने वाली, ये कहाँ पर लाई करती है, कौन से जुरिडिक्शन में है, तो ये हमने बता रखा है ओरिजिनल जुरिडिक्शन में। ओरिजिनल जुरिडिक्शन में तो सेंटर स्टेट की जो डिस्प्यूट होती है उसको कौन सॉल्व करा सकता है, सुप्रीम कोर्ट कराता है, उसी को ओरिजिनल जुरिडिक्शन कहते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछ रखा है रिजर्वेशन को लेकर, स्टेट बिल को लेकर जो है गवर्नर की पावर होती है किसी बिल को होल्ड करने की, रिजर्व करने की, डिस्क्रिशनरी पावर है या प्रेसिडेंट को भेजने की, वो कैसे वर्क करती है वो सारा पूछ रखा है आपसे। ये सारी चीज़ें हमने बता रखी है और इसमें अगर आपने पढ़ा होता तो इस क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं किस आर्टिकल में है। फंडामेंटल राइट्स के बारे में पूछ रखा है, इसको ऑर्डर में लगाना है तो ऑर्डर में हमने ऑलरेडी आपको सारे फंडामेंटल राइट्स दे रखे हैं, अगर आपने पढ़े होते तो आराम से ऑर्डर में लगा सकते थे। अगले में आपसे पूछ रखा है ये जो कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविज़न है इसको ऑर्डर में लगाना है, तो इसका भी ऑर्डर आपको साफ मिल जाता है। ये देखिए कॉन्स्टिट्यूशन की सारी प्रोविज़न बेसिकली फंडामेंटल राइट ही पूछे हैं तो वो भी आप लगा देते। आगे से आप पूछ रखा है कि 226 जो है वो किसके साथ डील करता है, तो हमने बता रखा है कि 226 किसके साथ डील करता है, हाई कोर्ट जो है रिट्स इशू कर सकता है उसके साथ डील कर रखा है, ये भी बुक में था क्वेश्चन। आगे से पूछा गया है कि कौन सी अमेंडमेंट ने ये काम किया है, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात की जा रही है। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत सारे चेंज किए हैं, जो भी अथॉरिटेरियन चेंज किया गया होगा यानी कोई रूल जो है ट्विस्ट किया गया होगा गवर्नमेंट को फेवर करने वाला, वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट ही होगी। आपको पता है ये इमरजेंसी के टाइम पर आई थी अमेंडमेंट और इसमें वही चीज़ें अमेंड की गई थी जिसमें गवर्नमेंट की पावर बढ़ जाए। गवर्नमेंट कौन थी? इंदिरा गांधी, उस टाइम कंट्रोल उनके पास था, प्राइम मिनिस्टर वो थे, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने अपने फेवर में करने की कोशिश की, इसलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को ट्विस्ट किया, अमेंड कम किया, ट्विस्ट ज़्यादा किया अपने फेवर में। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, 28 में आपसे पूछ रखा है प्रेम्बल को लेकर, इनमें से कौन सी चीज़ जो है मेंशन है। तो बेसिकली ये है प्रेम्बल का टेक्स्ट, अगर आपने पढ़ा होता तो सारी चीज़ें पता चल जाती, डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल जो है वहाँ पर मेंशन है। फिर जुडिशियल रिव्यू की बात आती है, उसको लेकर क्वेश्चन पूछा है, तो जुडिशियल रिव्यू को लेकर भी हमने सब कुछ यहाँ पर कवर कर रखा है कि कौन-कौन से आर्टिकल जुडिशियल रिव्यू के साथ डील करते हैं, जुडिशियल एक्टिविज्म का कौन सा आर्टिकल है, पीआईएल क्या होता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। Directive principle of state policy और उनके आर्टिकल जो है वो पूछ रखे हैं, इनको आपने क्या करना है, मैच करना था, कौन सा आर्टिकल किसके साथ करता है, तो ये भी हमने सारे दे रखे हैं, बहुत शॉर्ट में दे रखे हैं, शॉर्ट में ही पढ़ने हैं, इतने ईजी रहते हैं, इसको पढ़ लिया बस आराम से उसको आप सॉल्व भी कर सकते हो।
अब बात करते हैं प्रेज ये जॉइंट सेशन की। ये तो क्वेश्चन बार बार आता रहता है और बहुत पुराना पी वाई क्यू हो गया है, तो ये तो आपको पता होना चाहिए कि क्या करता है स्पीकर ऑफ जॉइंट सेशन में क्या होता है, कौन प्रिजाइड करता है, कौन बुलाता है, सम्मन कौन करता है, ठीक है, वहाँ पर बोलता क्यों नहीं, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें भी आपको बुक में से मिल जाती। थर्टी टू और लास्ट क्वेश्चन था रिट्स को लेकर, मतलब जो लास्ट क्वेश्चन हमारी बुक से हमें लगाया तो उसमें से रिट्स को लेकर और उनके मीनिंग क्या है वो पूछ रखे हैं और हमने सारी पांच रिट्स के मीनिंग जो है वहाँ पर दे रखे हैं। हबियस कॉर्पस क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, इस, इसके क्या होता है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको दे रखी है। तो ये रही बाई प्रूफ वीडियो। अब हम चलते हैं बुक्स को देखते हैं अंदर से जाके कि ई बुक्स कैसी कैसी होती है या कैसी दिखती है। वेबसाइट पर जाकर हम देखते हैं सारा कुछ। तो बेसिकली जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पर बल्क ऑफर्स यानी Combo Offers हमने आपको दिया हुआ है CUET PG का बनाकर फोर नाइन्टी नाइन में आपको दोनों ई बुक मिल जाएगी। तो यहाँ पर बाय नाउ क्लिक करके आप ले सकते हो। सबसे पहली चीज़ है हमारी ई बुक में लाइफ टाइम वैलिडिटी होती है, ठीक है। सिर्फ ऑनलाइन रीड कर सकते हो आप इसको, जैसे किंडल की ई बुक रीड की जाती है वैसे ही हमारी वेबसाइट में इसको ऑनलाइन रीड किया जा सकता है। इसको डाउनलोड नहीं कर सकते, इसका प्रिंट नहीं निकाल सकते, बस यही एक रिस्ट्रिक्शन है। ऑनलाइन आप जो रीड कर सकते हो वो मोबाइल से, टैबलेट से, लैपटॉप से, पीसी से, कहीं पर भी आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी मिलती है वेबसाइट खोलने की, उस डिवाइस से आप बेसिकली कर सकते हो। इसमें सिर्फ आपने अपना लॉगिन करके वहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड भरना होता है, ठीक है। तो मैं वापस आता हूँ उसी पेज पे, बल्क ऑफर्स वाले पे, और यहाँ से हमने इसको क्लिक किया, बाय नाउ पर क्लिक किया। बाय नाउ पर क्लिक करेंगे, ये आपसे लॉगिन क्रीडेंशियल पूछेगा। अगर आपका अकाउंट हमारी वेबसाइट पे नहीं बन रखा है, आप साइन इन विद गूगल कीजिए या साइन अप पे क्लिक कीजिए, ये दो ऑप्शन होती है, ठीक है ना। ये और लिखा हुआ है ना कि ये दो ऑप्शन आप कर सकते हो। तो बेसिकली अब मैंने अपने अकाउंट में लॉगिन कर लिया है। ये आप यहाँ पर आपकी प्रोफाइल पिक या जो भी नाम होगा वो आया करेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप माई कलेक्शन या लॉग आउट कर सकते हो। माई कलेक्शन वो है जो भी आप परचेज़ करोगे वो यहाँ चला जाएगा। चलिए इसको मैं थोड़ा सा परचेज़ करके दिखाता हूँ। तो जैसे ही आप इस पे बाय नाउ पे क्लिक करेंगे ये पेज आएगा और यहाँ से आप credit, debit, UPI, net banking, wallet जो भी यूज़ करना चाहते हो वो करके पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी ये आपसे कहेगा कि आपकी परचेज़ कन्फर्म हो गई है और मैक्स टू मैक्स दो मिनट्स लेगा और आपके अकाउंट में वो ई बुक रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो आप गो टू कलेक्शन यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो, अपनी प्रोफाइल में जाकर भी माई कलेक्शन पे क्लिक कीजिए, जो जो परचेज़ किया होता है वो यहाँ पर आ जाता है। जैसे कि हमने ई बुक परचेज़ की है तो यहाँ पर हमारे ई बुक्स दिखाई देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अपनी मेन ई बुक को खोलते हो। यहाँ पर आप क्लिक कर लोगे, जैसे आपकी नेट की स्पीड है उसी हिसाब से ये लोडिंग का टाइम लेगा। अगर फास्ट स्पीड है तो तुरंत खुल जाएगी, अगर आपकी स्पीड स्लो है तो उसी हिसाब से टाइम ले लेगा।
तो ये फुली अपडेटेड है, देखते हैं क्या क्या अपडेटेड है। तो क्या क्या अपडेटेड है, क्या क्या चेंजेस हैं, पहले उसको समझें। तो ये क्लिकेबल आइकन है, कहीं पर भी आप जाकर क्लिक कर सकते हो। जो जो नए टॉपिक है वहाँ पर हमने न्यू भी लिख रखा है। और ये एक आपको चार्ट भी दे दिया टेबल बनाकर कि ये देखिए, ये सारे टॉपिक हमने 2023 में जो डाले थे उसको अपडेट कर दिया, कुछ डिलीट नहीं किया हमने, हमने रैदर अपडेट की ये चीज़ें, ठीक है। तो अपडेट क्या किया है, ये सारा किया, कौन कौन से यूनिट में क्या क्या चीज़ें अपडेट हो रखी है आपको लिस्ट मिल जाएगी। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि नए टॉपिक हमने कौन से ऐड किए हैं। नए टॉपिक का मतलब है जो आउट ऑफ सिलेबस टॉपिक है, जो CUET PG के सिलेबस में मेंशन नहीं है, बट उसमें से क्वेश्चन आ रहे हैं, इसलिए उसको हमें कवर करना जरूरी लगा। और जैसे कि ग्रामशी, टैगोर, अनार्किज्म, मल्टीकल्चरलिज्म, ये NAFTA, BRICS, A U, act east policy और I R का तो पार्ट ज़्यादा कवर करना पड़ा हमें, क्योंकि I R के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। सिमिलरली इंडियन पॉलिटी के भी क्वेश्चन काफ़ी आते हैं, लेकिन इंडियन पॉलिटी को हमने पहले ही बड़े अच्छे से कवर कर लिया था, लेकिन कुछ चीज़ें मिसिंग थी, जैसे शेड्यूल को हमने डिटेल में नहीं बताया, वो भी बताया, पी I L के बारे में बताया, कमेटीज़ ऑफ पार्लियामेंट ऐड कर दिया। कुछ फेमस कमेंटेटर से क्वेश्चन आने लगे हैं, ये नेट में क्वेश्चन आते हैं लेकिन आपसे पूछने लगे हैं अब। पार्था चटर्जी से पूछ लिया, प्रताप भानु मेहता पूछ लिया, कुछ ऐसी चीज़ें पूछने लगे हैं, जैसे रुडोल्फ एंड रुडोल्फ का क्वेश्चन आया था परस्यूट ऑफ लक्ष्मी का, तो हमने उसको भी ऐड कर दिया। ये भी हम सारी चीज़ें दिखाते हैं धीरे धीरे करके। तो क्या क्या ऐड किया ये तो हो गया डिटेल, आपको पता चल गई, ठीक है। हम वापस इंडेक्स पेज में जाते हैं, तो बेसिकली यहाँ पर हम जीरो थ्री टाइप करेंगे, वापस इंडेक्स पेज में कंटेंट्स में हम पहुँच जाएंगे। तो कैसे चलती है ये बुक, चलिए हम चलते हैं पहले चैप्टर में, धीरे धीरे आपको समझ आता जाएगा। जैसे, जैसे कि ये प्लेटो का आइडिया है, कौन से टाइम पीरियड से है, ठीक है, कौन सी प्लेस से है, क्या क्या मेन कंट्रीब्यूशन है, यानी किन कंसेप्ट्स पे यानी किन थ्योरीज पे काम किया है और कौन सी थ्योरीज उनकी फे-, फेमस है, फिलोसफी पे किया है, एथिक्स पे किया है, मेटाफिजिक्स पे किया है, ये सारी चीज़ें होगी। कुछ चीज़ें आपको एग्जाम के लिए फैक्ट्स भी चाहिए होते हैं, वो भी आपको हमने यहाँ पर दे रखे हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें ना एक चीज़ अच्छी है कि, अ, सिर्फ मैं क्यों कह रहा हूँ ये वन लाइनर टाइप नहीं है, हम जहाँ पर हमें लगता है कि डिटेल चाहिए वहाँ पर हम डिटेल दे रहे हैं। थीम क्या है अपॉलोजी बुक का ये भी पूछा जा सकता है, तो ये थीम आपको पता होना चाहिए। स्ट्रीटो की बुक का थीम क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। रिपब्लिक की बुक का थीम क्या है, किस पे फोकस किया, क्या क्या कहा है, ये सब पता होना चाहिए। और यहाँ पर आता है कंसेप्ट सिंपली एक्सप्लेन्ड का सेक्शन। हर थिंकर के कंसेप्ट को हमने एक्सप्लेन किया है। मिथ ऑफ मेटल का कंसेप्ट एक्सप्लेन कर दिया, ये एपेटाइट स्पिरिट रीजन का कंसेप्ट एक्सप्लेन कर दिया, जस्टिस का कंसेप्ट शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दिया, आइडिया ऑफ फॉर्म्स, इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं, बनते हैं, मतलब नेट वालों को तो आते हैं लेकिन CUET PG को भी उम्मीद है आने की क्वेश्चन है, तो वो हमने जो कर दिया। एलेगोरी ऑफ केव का जो कंसेप्ट है क्या है वो भी कर दिया। आप इसकी लैंग्वेज भी पढ़ के देखना, लैंग्वेज इज ईजी है और आराम से आपको कवर हो जाएगा। नॉक्टर्नल काउंसिल का कर दिया। तो इस तरह से चलते हैं। फिर आते हैं Bonus P Y Q, what is the bonus P Y Q? B H U, ठीक है, या डी यू के एंटर टेस्ट में जो क्वेश्चन आए हैं प्लेटो से लेकर, हमने उसको यहाँ पर कवर कर दिया। लास्ट में एक सेक्शन आता है कि आपको ये चीज़ें रिवाइज करनी है, यानी इनको ज़रूर आपने याद रखना है कि कौन सी बुक थी, डेट क्या थी उनकी, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में उसको याद भी रखना है आपने। और साथ में हमने क्या करना है, मेजर कंसेप्ट्स क्या क्या थे, ये इसको एक बार देख लो कि मिथो मैटर्स मैंने पढ़ा था, हाँ मुझे याद आ गया, मैंने एलेगोरी ऑफ केव्स ऊपर से पढ़ाया हूँ, यस, या पढ़ा ही हूँ, मुझे याद आ गया। इस तरह से चलता जाएगा, फिर एरिस्टोटल आएगा, धीरे धीरे बहुत सारे सेक्शन इसमें आते जाएंगे, कवर होते जाएंगे। तो एनीवे anyway, और मुझे लगता है दिखाने की ज़रूरत नहीं है आपको, बाकी पढ़ता चल जाएगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। क्लिक क्लिक करते जाओ, सारी चीज़ें आपको मिलती जाएगी। इंडियन गवर्नमेंट पॉलिटिक्स हो गया, कंपैरेटिव हो गया, पब्लिक पॉलिसी हो गया, general issues of contemporary relevance हो गए। तो ये जो यूनिट सेवन यूनिट एट है ना, ये सबको बहुत तंग करता है क्योंकि इसका अभी न्यू यूनिट है। न्यू यूनिट इसलिए है क्योंकि ज़्यादा कंटेंट इसका मिलता नहीं, इसलिए हमने इसको डिटेल में बहुत सारी चीज़ों पर काम किया है, आप देख लेना। जैसे कि पब्लिक पॉलिसी से जो आपको क्वेश्चन आते हैं मॉडल प्रोसेस टाइप्स को लेकर, और साथ में पब्लिक एड जो है एक्सटेंड होता जा रहा है। पब्लिक पॉलिसी मतलब पब एड ही है बेसिकली। तो बाउंडेड रैशनैलिटी को ऐड किया, साइंटिफिक मैनेजमेंट अप्रोच को हमने ऐड किया, हाथों एक्सपेरिमेंट को कर दिया है, आयरन लॉ ऑफ ओलिगार्की इसको किया है, गार्बेज कैन मॉडल को किया है। क्यों किया है? क्योंकि इससे क्वेश्चन आने लगे हैं, इसलिए हमने किया है, अपने हिसाब से नहीं किया है, जो ट्रेंड चल रहा है, जो एनटीए दे रहा है उसी हिसाब से किया है। तो जैसे ग्लोबल जस्टिस का स्टूडेंट को नहीं डाटा मिलता है कि ग्लोबल जस्टिस में पढ़े क्या, कहाँ से पढ़े, तो ये सारी चीज़ें वहाँ से हमें मिल जाती है। सारा डिटेल आपको मिल जाएगा, नेशनलिज्म के आइडिया मिल जाएंगे, क्लाइमेट चेंज का मिल जाएगा। तो मुझसे क्वेश्चन पूछते होते हैं, सर क्या यही ई बुक इनफ है? यस इनफ है, और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यही पढ़ लो, साथ में पी वाई क्यू वाली ई बुक पढ़ लो। चलो पी वाई क्यू वाली ई बुक के पास भी हम चले जाते हैं और वो भी आपको दिखा देते हैं कैसे काम करती है। तो उसको भी ओपन कर लेना आप, नेट की स्पीड के हिसाब से आपका ये खुलेगा। मेरी स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं है तो मेरा उसी हिसाब से खुल रहा है, तो थोड़ा सा सब्र रखिए, खुलता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ इस ई बुक के बारे में भी। तो ये खुल गई ई बुक और यहाँ पर हम आते हैं। तो ये भी क्लिकेबल है कि मैंने वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलोसफी के यूनिट वाइज हो गए ना सारे क्वेश्चन, जैसे मैंने कहा था। तो यहाँ पे क्लिक किया और देख लिया, देखिए 2023 वाला क्वेश्चन में क्या क्या आ रखा है, ये आपने नीचे चलते गए, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आ रखा है। और एक्सप्लेनेशन देखिए, मैंने कहा था एक्सप्लेनेशन पे हमने ज़्यादा काम किया है, जैसे कि ए बी सी डी है। अब इसमें जो करेक्ट है वो सीधा आंसर मिलते हैं ना, पी वाई क्यू वाली आपने नोट्स या बुक तो देख ही रखी होगी, मार्केट में काफ़ी आती है। हमने क्या कहा है कि हमने थोड़ा सा ना उसको एक्सटेंशन यानी उसको एक्सटेंसिव एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश की है कि ये देखिए डी में क्या है, बी में क्या कहा गया है, ए में क्या कहा गया है, सी में क्या कहा गया है, उसके हिसाब से क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हमने बता रखी है।
सी बी मैकफरसन इसका आंसर है। तो मैंने कहा था ना कि बाकी के थिंकर फिर कौन पढ़ाएगा, ये स्किनर कौन है भाई, ठीक है, ये क्या कहता है, लास्की कौन है, ये टेलर कौन है, ये ये कौन पढ़ाएगा फिर, ये यहाँ से पढ़ो आप कि ये क्या करते हैं, इनका मेजर फोकस क्या है। ये थिंकर आपको हो सकता है आप पहली बार सुन रहे हो तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कि ये है, चलो इसका आंसर ग्रामशी हेजेमोनी। ये फुकुयामा क्या क्या है, ये हॉब्सबॉम क्या है, ये किस पे काम करते हैं, क्या लिखते हैं, क्या बोलते हैं, ये भी आपको पता चल जाएगा। तो सी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगी। पी वाई क्यू सारे कवर है, कहाँ से लेकर कहाँ तक कवर है, ये कवर है 2021 से लेकर 2023, यानी तीन एग्जाम के P Y Q C U E T P G के जो है वो सभी के सभी आपको कवर मिल जाएंगे। चलिए एक बार दिखा भी देता हूँ, मॉडर्न इंडियन पॉलिटिकल थॉट के देख लीजिए, 2023 आया, नीचे करते जाएंगे तो 22 आ जाएगा, नीचे करते जाएंगे 21 में कौन से क्वेश्चन आए, तो लो जी इंडियन पॉलिटिकल थॉट तो ख़त्म भी हो गया शुरू होते ही, क्योंकि इसके ज़्यादा क्वेश्चन जो है नहीं पूछे गए होंगे। तो सबसे बड़ा यूनिट कौन से होते हैं आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं from this unit, Indian polity और I R. ये सेक्शन बल्क सेक्शन है आपका, इसमें तो आप चलते जाओ चलते जाओ नीचे चलते जाओ। तो इसको जूम कर लिया पढ़ने के लिए, ठीक है, और जूम माइनस भी कर लिया, इसको कुछ भी कर सकते हो, आपके हाथ में है सारे कंट्रोल, तो आराम से इसको पढ़ते जाओ, ठीक है। बस इतना ही कहना था। उम्मीद करता हूँ आपको जो है ये ई बुक्स पसंद आएगी। हमारे जो क्लेम्स है वो क्लेम्स नहीं है, हमने प्रूफ भी दिखाया है। डिस्क्रिप्शन में जाकर आप लिंक लीजिए, इनको आप परचेज़ कीजिए आराम से। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, बहुत टाइम ले लिया मैंने आपका, सॉरी इतना बर्दाश्त किया आपने मुझे। Thank you so much, bye.